तो दोस्तों आज हम प्रारंभ करने वाले हैं lab assistant यानी प्रयोगशाला सहायक की जो अभी विज्ञप्ति जारी हुई है, यानी भर्ती का आगाज हो चुका है और अंजाम आपके हाथ में है कि आप इसका अंजाम आप किस प्रकार से निकालते हैं। या तो आप सेलेक्ट होकर निकालते हैं या फिर वही के वही हर बार की कहानी आप फेल होकर निकालते हैं दोस्तों। तो आज मैं आपको 90 डे स्ट्रेटजी बताने वाला हूं कि आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कहां से पढ़ना है। तो पूरी विस्तृत जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले एक चीज़ आपको जरूर करनी पड़ेगी, वो है इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना नहीं भूलना है। और हाँ, मैं youtube channel पर नया हूं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और अपने उन सभी साथी मित्रों को शेयर जरूर कीजिएगा जो lab assistant ki taiyari कर रहे हैं या जिन्होंने प्रारंभ कर दी है या फिर करने वाले हैं। यानी ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो जिन्होंने अभी अपनी जो तैयारी है वो प्रारंभ नहीं की, वो कहीं ना कहीं इस भ्रम में बैठे हैं कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं होने वाला है। कई ऐसे बंदे हैं, यानी लगभग हंड्रेड एक परसेंट में से माने तो लगभग एक परसेंट ऐसे व्यक्ति है जो तैयारी करना मतलब उन्होंने काफ़ी समय से स्टार्ट कर चुके हैं, यानी काफ़ी समय से उन्होंने कोचिंग कुछ ऐसा कोचिंग की मतलब सब्सक्रिप्शन ले रखे और वो तैयारी में लगे हुए, यानी सेल्फ स्टडी से भी देखिए दोस्तों सिलेक्शन हो सकता है। मैं बात नहीं कह रहा कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा किसी कोचिंग का, ऐसा नहीं है। आप सेल्फ स्टडी करके भी आप अपना सिलेक्शन निकाल सकते हो और किस प्रकार से निकालेंगे तो उसका जो रामबाण जरिया जरिया है वो आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है दोस्तों। और अभी भी तैयारी नहीं करती है दोस्तों, जाग जाओ यार, मैं आप ही को बोल रहा हूँ यार, जो मेरा वीडियो देख रहे हो उसी को बोल रहा हूँ भाई जाग जाओ, अब इतना समय नहीं है अपने पास। अप्रोक्सीमेटली माने तो हमारे पास 90 डेज बचते हैं यानी आपकी तैयारी को लेकर। अब 90 डेज में आपको क्या उखाड़ना है वो आपके हाथ में दोस्तों। तो बात करते हैं अपन कि क्या पढ़ना है अपने को और इसकी तैयारी प्रारंभ कैसे करना है और कब पढ़ना है। ये देखिए कब पढ़ने वाला जो क्वेश्चन है वो तो आप भूल ही जाए, अभी तक आप प्रारंभ नहीं किया तो भाई साहब आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला, सीधी सीधी यानी जो कड़वा सत्य है वो आपके सामने है। अब कैसे मतलब तैयारी प्रारंभ कैसे करना है, ठीक है। तैयारी प्रारंभ करने के लिए सबसे पहली बेस्ट चीज बताता हूँ कि आप नॉर्मली देखिए ये एक चीज वाले, एक तो देखिए ये इसको मतलब तीन भागों में बांटता हूँ मैं कि साइंस, एक तो अब ये अब की बार थोड़ा सा नया सा हो गया ज्योग्राफी और होम साइंस। तो सभी सबसे पहले क्या कीजिए कि आप क्या कीजिए सभी का सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए। अब आप कहोगे कि ज्योग्राफी और होम साइंस का सिलेबस नहीं आया तो उसका भी मैं रामबाण जरिया बताने वाला हूँ कि देखिए साइंस वालों का सबसे पहले बात करने वाले तो सबसे पहले पेपर physics का, फिर मतलब एक ही पेपर physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके।
सेम कंडीशन यहाँ पे भी अप्लाई होती है। यानी अब देखिए भले ही यहाँ पे इन दोनों का सिलेबस जारी नहीं हुआ है, लेकिन एक चीज़ तो वो तीनों में कॉमन मिलने वाली है, वो है जीके। तो आप नॉर्मली क्या कीजिए, जीके प्रिपेयर कर सकते हो। होम साइंस और जियोग्राफी वालों की पहली बात कर लेते हैं, यानी उनका जल्दी से निपटने वाला है कि आप आपके आप लगभग लगभग आपका जो सिलेबस है वो इन दिनों यानी हफ्ते भर के अंदर आपका सिलेबस आ जाए, तो आप इतना इंतजार नहीं कर सकते। तो जल्द से जल्द क्या कीजिए, राजस्थान जीके को खोलिए और अपना पढ़ना प्रारंभ कर लीजिए। और राजस्थान जीके भी कौन सी पढ़नी है कि आप साइंस वालों का जो प्रीवियस सिलेबस है उसको उठा के देख लीजिए और राजस्थान जी राजस्थान जीके के कौन कौन से टॉपिक आ रही है उनको एक बार नोट डाउन कर लीजिए और नोट डाउन करते इस सिलेबस वाइज आप अपना जो भी कोर्स कंप्लीट करते जाइए। काफ़ी कम समय बचा है दोस्तों, ठीक है। ये होता है, अगर ये जब तक कंप्लीट होगा तब तक आपका सिलेबस भी आ जाएगा। और फिर भी आपको अगर चाहिए कि सिलेबस क्यों नहीं आ रहा है, सिलेबस किस प्रकार से, तो फिर बाद में आप ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ लीजिए। यानी जो जो मेन सब्जेक्ट है होम साइंस के अंदर, आपको पता है कि आपके सब्जेक्ट कौन कौन से थे। ज्योग्राफी वालों को ज्योग्राफी, यानी आप ट्वेल्थ की क्या कीजिए, एनसीईआरटी कंप्लीट कर दीजिएगा। अब रही बात साइंस वालों की बात, साइंस वालों के पास पूरा विस्तृत सिलेबस पड़ा हुआ है, तो क्या कीजिए, सिलेबस को पहले ध्यान से पढ़िए। एक या दो दिन आप मैक्सिमम क्या दिए, मिनिमम यानी क्या दीजिए, सिलेबस को दीजिए। और सिलेबस के बाद में एक स्ट्रेटेजी तैयार कर लीजिए कि किस सब्जेक्ट को पहले पढ़ना, किस सब्जेक्ट को बाद में। यानी जो आपका स्ट्रॉन्ग टॉपिक है, जैसे मैंने मान लिया कि जब मैं मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से हूँ तो मेरा क्या स्ट्रॉन्ग होगा कि physics स्ट्रॉन्ग होगा और केमिस्ट्री थोड़ा सा मतलब केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग होगा। तो मैं क्या करूंगा कि मेरे जो वीक पोर्शन है यानी बायोलॉजी और जीके, यानी उनको क्या करना है, पहले पढ़ना और पहले कवर करना है, क्योंकि एट अ मोमेंट आपको physics और केमिस्ट्री में कुछ ना कुछ तो आता है, लेकिन बायोलॉजी और केमिस्ट्री जीके में आप कहीं ना कहीं डल हो जाते हो। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे जो आपका डल है यानी जो आपकी कमजोरी उसको अपनी ताकत बनाना है। सबसे पहले आपको काम यही करना है, सिलेबस को नोट डाउन करना है। फिर बाद में क्या करना है, 2016 की भर्ती और 2018 की भर्ती, उनके जो प्रीवियस पेपर है, प्रीवियस पेपर को देखना है और उसमें से एक मतलब आपको अंदाजा लग जाएगा पेपर पैटर्न किस प्रकार होता है और क्वेश्चन का जो लेवल है वो किस प्रकार होता है। हर बार का यही सेम सेम सा सीन होने वाला है। तो दोस्तों अब आपके हाथ में है कि आपको पढ़ना किस प्रकार। अगर हाँ, अगर आपको इसी मतलब lab assistant की भर्ती से रिलेटेड आपको बुक्स के रिगार्डिंग कुछ सहायता चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि मैं अपना नेक्स्ट वीडियो बुक्स के ऊपर बनाऊं कि नहीं बनाऊं, कि कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, यानी एक रेफरेंस बुक भी होगी अपने पास, तो रेफरेंस बुक कौन सी पढ़े या रेफरेंस कौन सी नहीं पढ़े, तो उसके लिए भी एक विस्तृत वीडियो बनेगा। और वो कब बनेगा कि आप जब मुझे कमेंट सेक्शन में अपना अपनी मतलब अपना राय दोगे। फिर बाद में आपको क्या करना है, तो नॉर्मली फिर बात साइंस वालों के लिए आप सुन लीजिए, आपको एनसीईआरटी पढ़ना है। नॉर्मली एनसीईआरटी तो आपको खींच नहीं है, यानी एनसीईआरटी टेंथ तक का आपका बेसिक्स हो गया, तो बेसिक्स को ऐसी अपनी पकड़ बना लेनी है कि जाते ही भाई साहब ये क्वेश्चन टक देखते ही होने वाला न्यूमेरिकल भी इस प्रकार से आपको हो जानी चाहिए कि आपको हाथों में सॉल्व होना चाहिए, यार ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगना चाहिए। और प्रीवियस पेपर से आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और हाँ, प्रीवियस पेपर की भी जो वीडियो है वो मुझे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। और हाँ, मैं ये वीडियो ये अगेन आपको कैसा लगा लाइक जरूर करके जाना है, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना नहीं भूलना है। मेरे youtube channel पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा, जिससे क्योंकि इसी से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियो इस youtube channel पर मिलने वाले हैं आपको। और हाँ, किसी भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग कोई क्लास भी चाहिए, इवन कोई टॉपिक समझ में नहीं आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में अगेन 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 प्लीज़ जरूर बताइएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर और आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा दोस्तों। Thank you guys.